Good morning students of standard two. आज हम आपको आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक से चैप्टर नाइन, जिस कहानी का नाम है चंदन की सुगंध, जिस कहानी का नाम है चंदन की सुगंध, ठीक है। चंदन की लकड़ी हम लोग अनेक कामों में उपयोग करते हैं और चंदन की जो सुगंध है, सुगंध का मतलब है यहाँ खुशबू, यानी चंदन बहुत ही कीमती लकड़ी है। समझ गए होंगे, सुगंध का मतलब होता है खुशबू, ठीक है। तो मैं आपको अब विस्तृत जानकारी दूंगा इस कहानी के माध्यम से। आप इस चित्र को देख रहे हैं, ये है चंदन की, चंदन की ये पेड़ है और ये बबूल की पेड़ है, ठीक है। मैं उसे आज मैं विस्तृत जानकारी दूंगा आपको और पढ़ाऊंगा भी, ठीक है। मैं पढ़ता हूँ। एक जंगल में चंदन और बबूल के पेड़ पास पास ही खड़े थे। चंदन के पेड़ से एक भयंकर विषैला सांप हमेशा लिपटा रहता था। वह फुंकार मारता और विष छोड़ता था। इस कारण लोग उसके पास जाते हुए भी डरते थे। आप लोग देख रहे हैं इस पिक्चर में चंदन के पेड़ पर एक विषैला सांप जो लिपटा हुआ है, ठीक है। वो अपनी विष को छोड़ता था, इसलिए लोग उन्हें काटने के लिए नहीं जाते थे, ठीक है। एक बार वर्षा हुई। वर्षा के जल से भीगकर चंदन और भी अधिक सुगंधित हो गया तथा अपनी सुगंध सब और फैलाने लगा। तो वर्षा का समय था, वर्षा यानी पानी बरसता है, तो पानी बरसने से चंदन की पेड़ भींग कर और अधिक खुशबू छोड़ती है, ठीक है, और चारों तरफ फैलाने लगते हैं। किंतु चंदन से लिपटे सांप पर उसका भी कोई असर न पड़ा। वह बेचैन बना रहा और गुस्से में फूंकार मारकर चंदन पर चोट करता रहा। यह सुगंध कहाँ से आ रही है, ये जानने के लिए सांप अपने तीखे दांतों से चंदन पर बार बार चोट करता था। चंदन चोट सहन करता हुआ भी शांत बना रहता, लेकिन जब सांप को इसकी सुगंध मिलती तो वे सोचते कि ये सुगंध यानी ये खुशबू कहाँ से आ रही है, तो गुस्से से उस पर चोट करता था। ठीक है, चंदन का पड़ोसी बबुल यह सब देखकर बेचैन हो उठा। तो उनका जो पड़ोसी है बबुल का पेड़, वो देख करके, ये सब देख करके वो बेचैन हो उठा। उसने सोचा, अगर सांप मेरे शरीर पर इस तरह लिपट जाए जैसे ये चंदन के चारों ओर लिपटा हुआ है, तो मैं इसके शरीर में ढेरों कांटे चुभा दूंगा। तो आप बबूल का पेड़ जब देखते हैं तो बबूल का पेड़ जो है ये कांटों से भरा हुआ होता है। ठीक है, तो उनको देख देख करके सांप के ऊपर गुस्सा हो रहा था कि अगर मेरे शरीर पर या मेरे ऊपर ये सांप आए तो मैं अपनी कांटों को उसके शरीर पर चुभा दूंगा। पर बबूल का कोई वश नहीं चलता था। सांप उसके पास आता तक नहीं था, वह खींच कर रह जाता था। तो बबूल के पास तो सांप आता नहीं था, इसलिए वो पूरा खींच कर रह जाता था, मतलब झुंझला कर रह जाता था। एक दिन सांप चंदन पर चोट कर रहा था। यह देखकर बबूल चंदन से बोला, भैया तुम सांप के टुकड़े टुकड़े कर दो, नहीं तो यह दुष्ट तुम्हें नष्ट कर देगा। यहाँ दुष्ट का मतलब होता है बुरा और नष्ट का मतलब होता है समाप्त करना। तो बबूल उस चंदन के पेड़ को बोले कि आप इस सांप को टुकड़े टुकड़े कर दो, नहीं तो ये दुष्ट तुम्हें नष्ट कर देगा। बबूल समझता था कि चंदन भी अब सांप से बदला लेने के लिए तैयार हो जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। बबूल की बात सुनकर चंदन शांत ही बना रहा और हंसकर बोला, प्रिय भाई, यह दुष्ट सांप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। सुगंध बिखरने वालों पर विष का कोई असर नहीं होता। तो ये चंदन की पेड़ इतनी सुंदर बबूल के पेड़ को जवाब दिया कि ये विषैला सांप मुझ पर कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैं सुगंध बिखेरने वालों में से हूँ, ये मुझे कुछ नहीं कर सकता। तो बच्चों, इस कहानी से, इस कहानी का भाव आप, भाव से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं। अच्छे लोगों के साथ बुरा होता है, यह बात बिल्कुल सही नहीं है। अच्छाई अपने आप मेरी इतनी मजबूत होती है कि बुराई उस पर अपना प्रभाव नहीं डाल सकती है। हालाँकि कभी-कभी परिस्थितियाँ ऐसी हो जाती है कि व्यक्ति कुछ अच्छे कार्य करते हैं जिसके परिणाम उसे उसके अनुरूप नहीं मिलने के कारण व्यक्ति को निराशा हो जाती है। वो सोचने लगता है कि अच्छे काम का परिणाम भी बुरा प्राप्त होता है। वास्तविकता में अच्छे काम का परिणाम सदैव अच्छा ही होता है। जो लोग किसी भी कार्य में बुरा करते हैं, यह बुराई को अपनाते हैं, उनके साथ निश्चित तौर पर नकारात्मक बात या जैसा कार्य होता है उसी के अनुसार उसका परिणाम उस व्यक्ति को अवश्य मिलता है। जीवन में कभी भी इस बात को स्वीकार नहीं करना चाहिए कि अच्छी बातों का परिणाम बुरा होता है। इससे आप में नकारात्मक बढ़ेगी और आप अच्छे काम करने में प्रोत्साहित नहीं होंगे, जो कि जीवन की बहुत बड़ी क्षति होगी। आप अच्छा काम जब तक करते रहेंगे, आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होता रहेगा। कोई भी व्यक्ति शुरू से बुरा नहीं होता, परंतु उसकी परिस्थितियाँ उसे बुरा बनने में मजबूर कर देती है। बुराई तो हर किसी में होती है, वहीं पर किसी अच्छे व्यक्ति के साथ कुछ बुरा हो तो हमें उससे सिंपथी होती है और उसके अच्छे की कामना करते हैं। परंतु सबका मालिक एक है और वह सबको अपने अपने हिस्से की सजा जरूर देता है। ठीक है, तो मैं आपको इस कहानी के माध्यम से इस कहानी का शिक्षण बिंदु बताया और अभ्यास माला में कुछ प्रश्न और शब्दार्थ दिए गए हैं। शब्दार्थ दिए गए हैं, आप लोग इस शब्दार्थ को अच्छी तरह से याद करेंगे। ठीक है, और अभ्यास माला में आप देखेंगे कुछ मौखिक तथा लिखित प्रश्नों को दिए गए हैं और उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए। किसने कहा, किससे कहा, ये सब क्वेश्चन आपकी पाठ्य पुस्तक में दी गई है। आप लोग इसे अच्छी तरह से याद कर ले और अपनी वाक्यों में इस उत्तर की उत्तर लिखें और अपनी उत्तर को अच्छी तरह से याद कर ले ताकि परीक्षा में आपकी किसी तरह से कठिनाई ना हो, ठीक है? क्योंकि बहुत ही नज़दीक आपके मिड टर्म एग्ज़ाम होने वाली है। आप लोग अच्छी तरह से पढ़ेंगे घर पर और अच्छी तरह से इसे याद भी करेंगे। अब मैं अगला चैप्टर आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है? तब तक के लिए धन्यवाद।